hello friends, स्वागत करता हूं आपको एक नए वीडियो में। तो दोस्तों जो आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि आप देख सकते हैं दोस्तों जो मेरे हाथ में है noisefit core 2 smart watch. बहुत लोग दोस्तों जो इस smart watch को खरीद रखे हैं और उनके साथ दोस्तों जो है एक परेशानी आ रही है कि उनका जो है smart watch उनके फ़ोन से connect नहीं हो पा रहा है, या फिर दोस्तों जो उनका क्यूआर कोड जो है वो जो है नॉइस एप्लीकेशन में जो है स्कैन नहीं हो पा रहा है। तो सारा कुछ दोस्तों जो इस वीडियो में आपको हम बताएंगे कि किस तरीके से दोस्तों जो अपने फ़ोन में जो है इसको इंस्टॉल करना है और साथ ही साथ दोस्तों जो है किस तरीके से जो है क्यूआर कोड को स्कैन करना है, जिससे दोस्तों जो आपका जो है प्रॉपर smart watch काम करे आपके फ़ोन में। तो चलिए दोस्तों जो है सारा कुछ आपको बताते हैं। तो सबसे पहले फ्रेंड्स आपको बता दें कि आपको जो है अपने फ़ोन में नॉइज़ का एप्लीकेशन डाउनलोड करना पड़ेगा। और फ्रेंड्स आपको बता दें कि नॉइज़ एप्लीकेशन दोस्तों जो प्ले स्टोर पर बहुत सारे मिल जाएंगे आपको, लेकिन आपको जो है सब एप्लीकेशन को डाउनलोड नहीं करना है। आपको दोस्तों जो है केवल नॉइज़ सिंक एप्लीकेशन को डाउनलोड करना है। और बहुत लोग दोस्तों जो यहीं पर गलती कर दे रहे हैं कि क्या कर रहे हैं कि वो अपने फ़ोन में दोस्तों जो है नॉइज़ दोस्तों जो है सर्च करने के बाद यहाँ पर क्लिक करते हैं। तो क्लिक करने के बाद दोस्तों जो है तो क्लिक करने के बाद दोस्तों जो है सबसे ऊपर ही वाला एप्लीकेशन वो लोग डाउनलोड कर ले रहे हैं दोस्तों जो है नॉइस फिट हेल्थ और फिटनेस करके है। इस एप्लीकेशन में दोस्तों जो अपना जो है इस smart watch को चलाना चाहेंगे तो इसमें दोस्तों जो आपका काम नहीं करेगा। तो यहीं पर लोग दोस्तों जो है बहुत सारी गलतियाँ कर दे रहे हैं। तो आपको दोस्तों जो है डाउनलोड करना है नॉइस सिंक। जैसे कि दोस्तों जो यहाँ पर हम टाइप कर ले रहे हैं नॉइस सिंक, जैसे यहाँ पर देख सकते हैं एस वाई एन सी, तो इस पर दोस्तों जो आपको क्लिक करना है और ये वाला एप्लीकेशन आपको जो है डाउनलोड करना है, ना कि दोस्तों जो है नॉइस हेल्थ वाला एप्लीकेशन, वो दोस्तों आपको डाउनलोड नहीं करना है, वो आपके जो है smart watch में काम नहीं करेगा। देख सकते हैं दोस्तों जो इसको जो हम पहले ही इंस्टॉल करके रख चुके हैं। तो अब दोस्तों जो इसको करते हैं ओपन। तो उसके बाद दोस्तों यहाँ पर लिख रहा है click to add your device, तो इस पर दोस्तों आपको क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर देख सकते हैं दो smart watch का जो आपको ऑप्शन मिल जाएगा। अगर फ्रेंड्स आपके पास जो है नॉइस एक्सेल है तो उस पर आप कर सकते हैं, या फिर दोस्तों जो noisefit core 2 है तो इस पर कर सकते हैं। तो मेरे पास दोस्तों जो है noisefit core 2 है तो इस पर हम दोस्तों जो क्लिक कर लेते हैं। क्लिक करने के बाद आप देख सकते हैं दोस्तों ये जो है सर्च कर रहा है, तो यहाँ पर आप सर्च करके भी कर सकते हैं, या फिर दोस्तों डायरेक्ट जो है यहाँ से क्यूआर कोड भी ले सकते हैं। तो जैसे कि दोस्तों हम क्यूआर कोड पे ओके कर लेते हैं, इसको कंफर्म कर लेते हैं और सारा कुछ जो है अलाउ करते चले जाते हैं। अलाउ करने के बाद दोस्तों जो फिर से जो है यहाँ पर देख सकते हैं क्यूआर कोड आ चुका है और हम अपने फ़ोन को जो है ऐसे कर लेते हैं। तो यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों ये सिंपली से जो है connect हो चुका। और उसके बाद दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं फिनिश लिख दिया है। तो इस पर आपको दोस्तों जो सिंपल सा क्लिक कर देना है। क्लिक करते ही दोस्तों ये जो है smart watch आपके जो है फ़ोन से connect हो जाएगा। और फ्रेंड्स आपको जो है यहाँ पर एक चीज़ ज़रूर ध्यान देना है कि आप, आपका जो है दोस्तों जो जिस कंपनी का फ़ोन है इस पर दोस्तों जो सारा बायोडाटा दे दिया है कि किस तरीके से जो है ये आपका जो है बैकग्राउंड में एप्लीकेशन काम करेगा। तो यहाँ से दोस्तों जो आप अच्छे तरीके से पढ़ सकते हैं। और जिस कंपनी का दोस्तों अगर आपके पास फ़ोन है तो उसका दोस्तों जो है यहाँ से आप गाइडलाइंस को पढ़ सकते हैं कि किस तरीके से जो है बैकग्राउंड में आपका जो है एप्लीकेशन काम करेगा। तब दोस्तों जो आपका जो है noisefit core 2 smart watch आपके फ़ोन से जो है हमेशा connect रहेगा। और देख सकते हैं फ्रेंड्स ये मेरा जो है connect यहाँ पर दिखाई दे रहा है और मेरा जो है smart watch में अभी अड़तीस परसेंट बैटरी है। तो चलिए ऐसा करते हैं आपको दोस्तों जो ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें।